दमस्कार दूस्तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि USB के द्वरा फॉन को लैप्टॉप से कनेक्ट कैसे करते हैं तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है इसको आपको लैप्टॉप में लगाना है तो चलिए यहां पर लैप्टॉप में इसको मैं लगा देता हूं यह हमने लैप्टॉप में इसे लगा दिया है अब आपको क्या करना है यह जो दूसरा वाला मूँ है उसको आपको अपने मोबाइल में लगा देना है इस तरीके से अब जैसे ही आप इसे यहां पर लगा देंगे आपका जो मोबाइल है वो यहां पर कनेक्ट हो गया है अब पहली बात है मोबाइल को लप्टोप से आप कनेक्ट करना चाह रहे है तो यहां तो आप इसका रचेज है वो यहां पर खोलना चाह रहे है या फिर मोबाइल का इंटरेट में पर आप डोनों चीजें और यह memory card का storage है, mobile का तो आप जो कुछ भी यहाँ पर copy paste करना चाहते हैं suppose करते हैं कि आप यहाँ से कोई photo या video लेना चाहते हैं तो simply आप उसको यहाँ से drag करके यहाँ पर लिए आईए वो आपका आ जाएगा और दूसरा यह है कि आप connect करने का मतलब है कि इंटरनेट करने करना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है simply आपको जाना है setting के अंदर यहाँ पर जाना है other networks में उसके बाद आपको जाना है personal hotspot में और उसके बाद आपको जाना है Other sharing mode और यहाँ से आपको जाना है share phone network via USB आपने यहाँ से कर दिया नेटवर्क फॉर कनेक्ट करें, आपको कहना है YAS, जैसे ही आप YAS करेंगे, आपका यहाँ पर नेटवर्क कनेक्ट हो जाएगा, ये देखिए, ये ये USB का नेटवर्क फॉर आगया, कनेक्ट हुआ है ये नहीं हुआ है, ये सुनिस्चित करने के लिए आप यहाँ से YouTube सर्च क देख लेजिए यहाँ पर मैं अपना वीडियो ही चला देता हूँ यह देखिये है अपने इस वीडियो में आप सभी कमें वेलकम करता हूँ दूस्तो इस तरह से आसानी से आप अपने मोबाइल को कैबल के दौर लेप्टप से कनेक्ट कर सकते हैं दन्यवाद पुल दूसल भला ने आसानी से और सभी कर सकते हैं घब कर सकते हैं जह ईा सब्सवे क्में अपने के वेजिए जार लेजिएल. क्ढ़न हैनेहा हूँ